आज आपके साथ दूध से तैयार करदा मसर और साथ में Zeera Tarka Rice की बहुत ही आसान रेसिपी शेयर करने वाले हैं। नेक्स्ट लेवल होगी आज की वीडियो, तो चलिए शुरू करते हैं। तो अभी हमारे पास मौजूद है तीन पाव मसर, इन्हें हम अच्छे से वॉश कर लेंगे एंड मेक श्योर कि पहले इसमें से जो छोटा पत्थर और डस्ट होती है उसे हमने अच्छे से छान लेना है। वॉश करने के बाद इसे हम डायरेक्टली प्रेशर कुकर में ऐड करेंगे और इसके अंदर स्पाइसेस ऐड करेंगे, वन टेबल स्पून सॉल्ट और रेड चिली पाउडर, और इसी के साथ एक छोटे लहसुन के जवे साबुत ही शामिल करेंगे। अब इसमें एक बड़ा जग पानी का शामिल करेंगे और फ्लेम को ऑन करके पानी को अच्छे से पका लेंगे। तो पानी में जब तक बॉयल आ रहा है, साइड बाय साइड हमारे पास है आधा किलो कायनात राइस, इन्हें भी हम अच्छे से वॉश करके भिगोने रख देंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं पानी अच्छे से उबलना स्टार्ट हो चुका है। प्रेशर कुकर को बंद करके सीटी लगा के दस से बारह मिनट के लिए पका लेंगे। मीनवाइल हम Zeera Tarka Rice भी रेडी कर लेते हैं, जिसके लिए कढ़ाई में तीन टेबलस्पून ऑयल के शामिल करेंगे। अब इसमें शामिल करेंगे सात से आठ काली मिर्च के दाने और हाफ टी स्पून जीरा। डेढ़ मिनट जीरे को भूनने के बाद इसमें वन टीस्पून सॉल्ट ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। Then इसमें चार ग्लास पानी के शामिल कर देंगे और पानी का ये छट्टा लगाना लाजमी है, तड़का राइस में अच्छा फ्लेवर बन के आता है। बारह मिनट बाद प्रेशर कुकर की फ्लेम को ऑफ कर दिया। अब इसकी सीटी उठा के पाँच मिनट बाद इसका ढकना खोलेंगे। तो राइस वाले पानी में भी अच्छे से बॉयल आना स्टार्ट हो गया। अब जितने भी राइस है उन्हें अच्छे से स्टेन करके इसमें शामिल कर देना है। हल्के हाथ से इसमें चमचा चला के मिक्स करेंगे और इसे हाई फ्लेम पे ही पकाएंगे। प्रेशर कुकर का ढकना उठा के एक बार चेक कर लेते हैं मसर अच्छे से गल चुके हैं कि नहीं। Then हम इसके तड़के की तैयारी कर लेते हैं। तड़के के लिए हम कढ़ाई में हाफ कप ऑयल का ऐड करेंगे और दस से बारह बड़े लहसुन के जवे हैं, इन्हें हमने थोड़ा सा काट के इसमें शामिल कर देना है। मीडियम फ्लेम पे हमने लहसुन को गोल्डन ब्राउन कर लेना है। बाकी आप लोग ये वीडियो किस सिटी से देख रहे हैं कमेंट्स में लाजमी बताइएगा ताकि आपका thanks कर सकें। आज का स्पेशल thanks जाता है हमजा फैसलाबाद से, जुनेद अली हांगकांग से, सना बेल्जियम से और अक्सा यूके से। तकरीबन भी तेरह मिनट हो गए हैं और राइस का पानी ऑलमोस्ट ड्राई हो चुका है। अब इसे लो फ्लेम पे कवर करके दस मिनट का दम लगा देंगे। तड़का रेडी हो चुका है। अब इसे मसर में शामिल करेंगे और इसका सिजलिंग साउंड सुनने का अपना ही स्वाद है। अब हल्के हाथों से चमचा चला के इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो जैसे आप देखेंगे इसके ऊपर बबल्स बनना स्टार्ट हो रहे हैं। Then इसमें ऐड करेंगे हाफ कप दूध का, और दूध का इस्तेमाल आप लाजमी कीजिएगा, उससे इसकी तासीर भी ठंडी हो जाती है, फ्लेवर भी अच्छा बन के आता है और मसर मुलायम हो जाते हैं। अब पाँच से छह मिनट का इसे कवर करके दम दे देंगे। चेक this out guys, अपने Zeera Tarka Rice भी रेडी हो चुके हैं। इन्हें हम डिश आउट कर लेंगे। और जैसा कि आपको पता है टाइम हुआ चाहता है प्लेटें ले आओ और ये गर्मा गर्म मसर चावल ले जाओ। अगर प्लेट लेके आते हो तो साथ में मिलेगा कचूमर सैलेड, अचार और रायता भी। वीडियो पसंद आती है मस्त लाइक और शेयर कर देना। और ये खाने के बाद आप सब कहोगे स्वाद आ गया बादशाह।
ये ना।